देखिए Class-10th के चैप्टर नंबर फाइव का एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन है। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है find the sum of the first one thousand positive integers और सेकंड पार्ट है इसका the first N positive integers. तो देखिए इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको पॉजिटिव इंटीजर यानी कि इंटीजर्स के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। कुछ स्टूडेंट्स को इंटीजर्स में कन्फ्यूज़न रहता है। तो देखिए एक बात आप हमेशा ध्यान रखें, जो इंटीजर्स होते हैं वो पॉजिटिव भी होते हैं और वो निगेटिव भी होते हैं, ठीक है। तो अब इंटीजर्स क्या होते हैं? इंटीजर्स उन नंबर्स को हम बोलते हैं चाहे कोई नंबर प्लस में हो चाहे कोई नंबर माइनस में हो, मगर वो कंप्लीट नंबर होना चाहिए, यानी कि वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए और वो डेसिमल में नहीं होना चाहिए। तो चाहे कोई नंबर प्लस में हो और चाहे कोई नंबर माइनस में हो, मगर वो कंप्लीट नंबर हो, वो फ्रैक्शन में ना हो और डेसिमल में ना हो, उन नंबर्स को हम क्या बोलते हैं? इंटीजर्स बोलते हैं। जैसे मान लीजिए आप शुरुआत करें माइनस सेवन और माइनस के सिक्स, माइनस के टू, ठीक है, तो ये इंटीजर्स हैं। माइनस के एटीन, ये सारे के सारे क्या हैं? इंटीजर्स हैं, ये निगेटिव इंटीजर्स हैं। इस तरह से पॉजिटिव इंटीजर की बात अगर हम करते हैं तो वन टू थ्री फोर फाइव और टेन और ट्वेल्व, यानी कि जितने भी हैं, जितनी भी काउंटिंग्स वाले नंबर होते हैं वो सारे के सारे इंटीजर्स में ही होते हैं। यानी कि कोई भी नंबर चाहे प्लस में हो या माइनस में हो, वो कंप्लीट नंबर हो, होना चाहिए, यानी कि वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, ना ही डेसिमल में, यानी कि पॉइंट में भी वो नंबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब इंटीजर जो होते हैं वो निगेटिव भी होते हैं और पॉजिटिव भी होते हैं। निगेटिव इंटीजर हम उनको बोलते हैं जिनके साथ निगेटिव लगा होता है, यानी कि माइनस का साइन लगा होता है, और पॉजिटिव इंटीजर उन्हें बोला जाता है जिनके साथ पॉजिटिव साइन होता है, ठीक है। और एक इंटीजर जो है ज़ीरो भी इंटीजर ही होता है, मगर वो ना तो निगेटिव इंटीजर होता है ना ही पॉजिटिव, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि ऐसा इंटीजर बताइए जो ना तो निगेटिव हो और ना ही पॉजिटिव हो, तो वो इंटीजर क्या होता है? ज़ीरो, ठीक है। अब देखिए आपको इंटीजर के बारे में मालूम है, तो अब जो है आपको ये क्वेश्चन बड़ी आसानी के साथ समझ में आ जाएगा। तो इसका जो फर्स्ट पार्ट है उसमें हमसे बोला गया है हमें सम फाइंड करना है फर्स्ट वन थाउजेंड पॉजिटिव इंटीजर का, ठीक है। तो पहले जो पॉजिटिव इंटीजर होंगे वो कौन से होंगे? तो पॉजिटिव इंटीजर की शुरुआत कहाँ से होती है? वन से। तो अगर हमें वन थाउजेंड पॉजिटिव इंटीजर का सम फाइंड करना है तो जो इसका फर्स्ट टर्म हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? वन, ठीक है। और अगर हम जो है पॉजिटिव इंटीजर में जो है जब चलते चले जाएंगे, वन से स्टार्ट करेंगे तो अगला पॉजिटिव इंटीजर क्या होगा? टू, फिर अगला थ्री, फिर अगला फोर। तो इस तरह से अगर हम देखते हैं तो जो डी कितना आ जाएगा उनके बीच में जो जो डिफरेंस होगा वो कितने कितने का होगा? वो वन वन का ही होगा, क्योंकि वन के बाद टू आएगा, टू के बाद थ्री आएगा, थ्री के बाद फोर आएगा, यानी कि सब में वन वन का डिफरेंस चलेगा। तो डी वहाँ से कितना मिल जाएगा हमें? वन, ठीक है। अब हमारे पास एन कितना है? फर्स्ट क्वेश्चन के लिए हमारे पास एन है वन थाउजेंड, ठीक है। तो अब आप क्या कर सकते हैं, इसका जो है अब आप सम फाइंड कर सकते हैं। तो आ, हमें क्या निकालना है? एस एन, एस एन कितना है? N upon two इंटू टू ए और प्लस एन माइनस वन और इंटू डी, ठीक है। तो एन आपके पास कितना है वन थाउजेंड और अपॉन में कितना है टू, और टू मल्टीप्लाई ए कितना था वन और plus one thousand minus one और इंटू डी कितना है आपके पास वन, ठीक है। अब टू से ये फाइव हंड्रेड टाइम कट जाएगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड और टू वन ज़ा टू प्लस वन थाउजेंड में से जब वन माइनस होगा तो नाइन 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 आ जाएंगे, मल्टीप्लाई कितना आ जाएगा वन, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड और ये two plus nine hundred nine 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 की जब वन से आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आ जाएगा, और जब इनको आप ऐड करेंगे तो ये कितना मिलेगा आपको, ये मिलेगा वन थाउजेंड वन, ठीक। अब आप क्या कर लें, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर लें। जब आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा जो कि कितना है, ये एस एन कितना था, एन की जगह यहाँ पर आप वन थाउजेंड भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो एस वन थाउजेंड जो आपके पास आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, ये लास्ट के यहाँ पर सॉरी यहाँ पर कितना था, ये वन था, ठीक है। तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो ज़ीरो फाइव वन ज़ा फाइव और ज़ीरो ज़ीरो और फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। तो ये जो आ जाएगा इसके वन थाउजेंड टर्म का सम आ जाएगा, ठीक। अब जो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं। तो जो इसका सेकंड पार्ट था उसमें हमें एन पॉजिटिव इंटीजर का सम फाइंड करना था, ठीक है। तो उसके लिए अगर हम बात करें तो जो जब पॉजिटिव इंटीजर जो है फर्स्ट से ही लेना है तो इसके लिए भी जो ए होगा यानी कि फर्स्ट टर्म होगी, पॉजिटिव इंटीजर की शुरुआत कहाँ से होती है वन से, तो इस जो इसका फर्स्ट टर्म हो जाएगा वो कितना हो जाएगा ए हो जाएगा, और डी भी इसमें कितना रहेगा वन ही रहेगा, ठीक है। और यहाँ पर एन जो था वहाँ पर एन वन थाउजेंड था, यहाँ पर एन एन ही रहेगा, ठीक। तो जब आप यहाँ पे एस एन निकालेंगे तो एस एन का formula n upon two into two a और प्लस में एन माइनस वन और इंटू डी। तो एन तो यहाँ पर एन ही है तो एन अपॉन टू ऐसे ही रहेगा, टू मल्टीप्लाई ए कितना था आपके पास वन और प्लस एन यहाँ पर एन ही था माइनस वन और इंटू डी कितना है आपके पास वन, ठीक है। तो n upon two into two into one यानी टू प्लस वन की हम किसी भी चीज़ से मल्टीप्लाई करते हैं, वन मल्टीप्लाई से हट जाता है, यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा एन माइनस वन। अब आप अगले स्टेप में आप क्या करें, अगले स्टेप में जब ब्रैकेट ओपन करते हैं, ब्रैकेट से पहले प्लस का साइन होता है तो अंदर के साइन चेंज नहीं होते, तो यहाँ पर एन के साथ यहाँ पर कोई साइन नहीं है तो प्लस का साइन है तो ये किस चीज़ का हो जाएगा प्लस का ही रहेगा, और ये माइनस का वन है तो ये माइनस का वन ही रहेगा, ठीक है। तो आपने यहाँ पर देखा एन अपॉन टू ऐसे ही रहा, और यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो प्लस का टू है और माइनस का वन है, तो कितना बचेगा यहाँ पर प्लस के वन बचेंगे और प्लस के यहाँ पर एन है, ठीक है। तो जब इनकी मल्टीप्लाई करेंगे तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एन अपॉन टू इंटू यहाँ पर एन को पहले लिख करके वन को उसके बाद लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब आप अगर हम देखते हैं तो जो इसके एन टर्म का सम आ चुका है तो आप n into n plus one upon में टू, ठीक है। तो इसके एस एन टर्म का सम जो आ चुका है, एन पॉजिटिव इंटीजर का जो सम आ चुका है वो कितना आ चुका है n into n plus one upon two, ये इसका आंसर हो जाएगा।